अबसे आप अपनी कार को लंबे समय तक नहीं चला पाएंगे अगर आपके पास commercial कार है तो आप उसे 15 साल तक ही चला सकते हैं और अगर आपके पास personal कार है तो उसे आप 20 साल तक ही चला सकते हैं नई कार policy के according आपको इन कारों को scrap के अंदर देना पड़ेगा और आप 15 साल के बाद इन कारों का registration renew नहीं करवा सकते हैं सरकार अपनी नई scrap policy से लईए pollution को control करने के लिए इस scrap policy के कुछ फायदे भी है अगर आप अपनी कार को scrap के अंदर देते हैं और बदले में नई कार लेने जाते हैं तो आपको 35% का फायदा मिलेगा जैसे ही आप अपनी कार scrap में देंगे तो आपको एक scrap certificate मिलेगा उस scrap कार के certificate के वज़े से आप direct 5% का discount मांग सकते हैं नई कार के ओपर dealer से और आपको नई कार के ओपर registration fees भी नहीं देनी पड़ेगी